नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel fantasy cricket clash में। आज हम बात करेंगे जो महाराजा टी ट्वेंटी लीग का सेकंड सेमीफाइनल होने वाला है इसके बारे में। क्या मनीष पांडे या फिर करुण नायर, कौन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में, या फिर इनके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में, सभी के बारे में डिटेल से जानेंगे। लेकिन यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिएगा। आप लाइक करने में बड़ी कंजूसी करते हो। जी हाँ दोस्तों, आप लाइक करने में बड़ी कंजूसी करते हो, तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए बात करेंगे सबसे पहले दोस्तों Watsapp Channel की। जो भाई भी नए हैं और जिन्होंने अभी तक Watsapp Channel ज्वाइन नहीं किया हो वो कर लीजिएगा, क्योंकि Telegram का आप कुछ भरोसा नहीं है, उनके सीईओ गिरफ्तार हो गए और भी बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है Telegram में। तो आप दोस्तों Watsapp Channel ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी Watsapp Channel की। यहाँ पर आपके लिए एक तो फ्री गिव अवे हम आपके लिए ऑलमोस्ट हर एक मुकाबले में प्रोवाइड कराते हैं। उसके बाद आफ्टर टॉस अपडेट आपके लिए यहाँ पर मिलेगी और best combination small league plus grand league का वो आपको हमारे Watsapp Channel पर मिल जाएगा। तो आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करें वेन्यू के बारे में। तो सेम वेन्यू पर मुकाबले खेले जा रहे हैं, जो अभी तक सभी मुकाबले खेले जा रहे हैं एक ही वेन्यू पर खेले जा रहे हैं, उसका नाम है बेंगलुरु। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में मुकाबला खेला जा रहे हैं। आमतौर पर इसे बल्लेबाजों का स्वर्ग कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, बल्लेबाजी के लिए हेवन कहा जाता है। यहाँ पर यदि देखा जाए तो गेंदबाजों को इतना ज्यादा कुछ नहीं है, लेकिन पेस बॉलर थोड़े आप ज्यादा ट्राई कर कर चल सकते हो। उसके पीछे रीजन है कि पेस बॉलर आपके लिए डेथ ओवर में गेंदबाजी करती हुई नजर आ जाएंगे, वहां पर हिटिंग के चक्कर में ज्यादा विकेट गिर जाते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं वेन्यू के बारे में। तो आप यहां पर देखोगे कुल 27 मुकाबले खेले गए इस टूर्नामेंट में, जो 20 ओवर के पूरे मुकाबले हुए हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए 10 और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए आ, कल का मैं अपडेट नहीं कर पाया, 16 मुकाबले जीते हैं। दोस्तों कल का यदि आपने मुकाबला देखा हो ना तो 155 आ, बने थे, 160, आ, 156 बनाकर इजी चेस किया था मात्र एक विकेट के नुकसान पर। तो आप समझ सकते हो कि विकेट बल्लेबाजी के लिए बहुत अच्छी है। जी हाँ दोस्तों, थोड़ी बहुत नहीं, बहुत अच्छी है। यहां पर यदि बात की जाए एवरेज स्कोर के बारे में तो 168 यहां पर एवरेज स्कोर निकल कर आता है। पेस बॉलर 32 विकेट, तो स्पिनर को मिलते हैं यहां पर 23 विकेट। स्पिनर को कम मिले हैं। लास्ट के पांच मुकाबलों के बारे में बात कर रहा हूं, तो मैंने आपसे बोल पहले ही बोला था कि पेस बॉलर को आप थोड़ा ज्यादा फोकस कर कर चल दीजिएगा, पेस बॉलर आपके लिए इंपोर्टेंट हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में। तो आप देखोगे 150 और 150 से नीचे 7 बार, 150 टू 169 9 बार, 170 189 6 बार और 190 एबव 6 बार स्कोर देखने को मिला है। तो आप कुल मिलाकर देख सकते हो कि मेरे हिसाब से आज का जो मुकाबला होने वाला है ना, तो 170 189 के अप्रोक्सीमेट आपके लिए स्कोर देखने को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, 170 180 के नाइन अप्रोक्सीमेट आपके लिए स्कोर देखने को मिलने वाला है। इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चल सकते हो, मतलब एक हाई स्कोरिंग मुकाबला आपके लिए देखने को मिलेगा। अब हम बात करेंगे वेन्यू पर खेले गए रिसेंट मुकाबलों के बारे में। सबसे पहले इस मुकाबले के बारे में चर्चा कर रहा था, वो देख लीजिएगा। 155 बनाए थे दोस्तों यहां पर, तो बेंगलुरु ब्लास्टर ने एक सौ उनसठ बनाकर चेस कर लिए थे मात्र एक विकेट के नुकसान पर। यहां पर पेस बॉलर को सात विकेट, स्पिनर को मिले थे चार विकेट। सेकंड इनिंग्स में एक ही विकेट गिरा, गिरा था, वो आप मीडियम पेसर बोल लीजिएगा या स्पिनर बोल लीजिएगा, ऐसे बॉलर को वो यहां पर मिला था। उसके बाद यदि बात की जाए, इससे पहले हुबली टाइगर्स और इन दोनों के बीच मुकाबला हुआ था। इसमें आप देखोगे हुबली टाइगर्स ने एक सौ उनसठ और दोस्तों एक सौ तिरासी बनाकर इन्होंने चेस कर लिया था। यहां पर यह बात की जाए पेस बॉलर को सात विकेट तो स्पिनर को मिले थे छह विकेट। फिर अगला मुकाबला दो सौ सत्ताईस दो सौ अट्ठाईस बनाकर चेस हुआ था, बेंगलुरु ब्लास्टर ने ही किया था। यहां पर आप देखोगे आठ विकेट और एक विकेट। फिर अगला मुकाबला आप देखोगे ना तो एक सौ अठहत्तर और एक सौ उन्यासी बनाकर चेस हुआ था, छह और पांच का रेशियो रहा था। फिर वन नाइन्टी वन और हुबली टाइगर्स आ, दोस्तों एक तो ट्वेंटी सिक्स्थ मुकाबला था मेरे हिसाब से, एक सौ Mysore Warriors ने एक सौ इक्यानवे बनाए थे, जवाब में एक सौ सत्रह बना पाई थी, नौ और चार। लास्ट के पांच मुकाबले, जी हाँ दोस्तों पांच मुकाबले हैं, इनमें से पहले बल्लेबाजी करते हुए चार मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी सॉरी सेकंड बल्लेबाजी करते हुए चार मुकाबले और पहले बल्लेबाजी करते हुए एक मुकाबला टीम ने विन किया है। तो आप समझ सकते हो कि यहां पर आपके लिए थोड़ा सा जो टीम टॉस जीतेगी वो आपके लिए पहले गेंदबाजी करती हुई नजर आ जाएगी। तो चलिए बात करते हैं अब हम दोस्तों यहां पर head to head head to head नौ मुकाबले खेले गए। हुबली टाइगर्स ने मात्र दो मुकाबले और Mysore Warriors ने आपके लिए जीते हैं कितने, सात मुकाबले। अब रिसेंट मुकाबला आप देखोगे, मैंने अभी बताया था आपके लिए एक सौ इक्यानवे बनाए थे छह विकेट के नुकसान पर Mysore Warriors ने, तो हुबली टाइगर्स मात्र एक सौ सत्रह बना पाई थी। फिर इसके बाद अगला मुकाबला जो हुआ था Mysore Warriors ने एक सौ पैंसठ बनाए थे, तो हुबली टाइगर्स आप देखोगे मात्र एक सौ नौ रन बना पाई थी। इस सीजन के ये दोनों के दोनों मुकाबले हैं, एक इक्कीस अगस्त का, एक सत्ताईस अगस्त का। तो इस सीजन के दोनों के दोनों मुकाबले हुबली टाइगर्स Mysore Warriors से हारी है। इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चलिएगा, तो कहीं ना कहीं वो मानसिक दबाव होगा हुबली टाइगर्स पे और Mysore Warriors के लिए वो थोड़ा एडवांटेज रहने वाला है। तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों यहां पर आपके लिए जो लेटेस्ट फैंटेसी एप्लीकेशन है ऑनेस्ट इलेवन, इसके बारे में। इसकी लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डाउनलोड कर कर आपके लिए RAJ123 कोड डालना है। जैसे ही कोड डालोगे आप, हमारी तरफ से आपके लिए सौ रुपए का कैश बोनस दे दिया जाएगा। फिर बोनस के बाद अब क्या होगा, अब आपके लिए बोनस के बाद डिपॉजिट करोगे आप, तो डिपॉजिट पर हम आपके लिए पांच से दस परसेंट, जी हाँ दोस्तों पांच से दस परसेंट एक्स्ट्रा रियल कैश दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट टाइम आप जितना भी डिपॉजिट करते हो उसका पांच से दस परसेंट हम आपके लिए रियल कैश दे रहे हैं। फिर थर्ड अब क्या होगा कि आपसे जीएसटी कटेगी, तो आपके लिए जीएसटी नहीं देना है। अब आप जीत गए तो फिर टीडीएस, टीडीएस भी नहीं देना। आपकी तरफ से जीएसटी और टीडीएस आपका भाई मतलब हम देने वाले हैं, तो आप इसकी भी टेंशन छोड़िएगा। अब आपको दोस्तों देखोगे ना आप तो लोएस्ट एंट्री फी है, जी हाँ दोस्तों लोएस्ट एंट्री फी है, इससे कम एंट्री फी आपके लिए कहीं नहीं मिलने वाली। ये हमारे आ, ऑनेस्ट इलेवन की है, ये अदर एप्लीकेशन की है, तो आप एक बार जरूर ट्राई कर कर देख लीजिएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए RAJ123 कोड जरूर डालना है। जी हाँ दोस्तों, कोड डालना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए अब हम बात करेंगे रिसेंट परफॉर्मेंस और दोस्तों बैटिंग ऑर्डर के बारे में और कौन कैसा खेला है इसके बारे में। तो सबसे पहले आप देखिएगा कार्तिकेय केपी। अब थोड़ा एक बात मैं इनके बारे में स्पष्ट कर देना चाहता हूं, यहां से इन दोनों का बैटिंग ऑर्डर एक्सचेंज हुआ था, चूंकि दोनों ही टीमें क्वालिफाई ऑलमोस्ट कर चुकी थी इसलिए एक्सपेरिमेंट कर रही थी। तो आप यहां पर देखोगे कार्तिकेय केपी का तो पिछले कुछ मुकाबलों से यूं कहिएगा कि ऑलमोस्ट पूरे टूर्नामेंट में इनसे परफॉर्मेंस निकल कर तो नहीं आया है। तो आप चाहो तो इन्हें ड्रॉप कर सकते हो, और यदि आप एक रिस्क के तौर पर इन्हें ट्राई करना चाहते हो ना, तो एक रिस्क के तौर पर आप इन्हें ट्राई भी कर सकते हो। उसके बाद यदि बात की जाए मोहम्मद ताहा, मोहम्मद ताहा का मिला जुला परफॉर्मेंस आया है। आप देखोगे स्टार्ट मिला है पैंतीस, तैंतीस, इकतीस, पैंतीस, मतलब स्टार्ट मिला है बाईस रन का भी स्टार्ट मिला। उस स्टार्ट को एक बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए। प्लेयर आपके लिए अच्छे हो सकते हैं, ये नहीं बोल रहा कि प्लेयर खराब हो सकते हैं, प्लेयर आपके लिए अच्छे हो सकते हैं। आप चाहो तो इन्हें भी ट्राई कर कर चल सकते हो या ड्रॉप भी कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे सरजीत का, कृष्ण सरजीत का लास्ट मुकाबले में हंड्रेड कर कर आ रहे हैं। इससे पहले तेरह रन, फिर सतहत्तर रन और दोस्तों इकतालीस, इक्यावन और एक पच्चीस रन, मतलब बहुत अच्छा खेले हैं। यूं कहिएगा आप कि ठीक खेले हैं या बहुत अच्छा भी आप इन्हें कह सकते हो, क्योंकि अब शतकवीर हैं लास्ट मुकाबले के, तो ड्रॉप तो इन्हें नहीं किया जा सकता और प्लेयर बहुत अच्छे हैं। बिल्कुल आप सरजीत को अपनी टीम में ट्राई कर कर चल सकते हो। फिर आप देखोगे अनिश्वर गौतम, एक लंबी इनिंग्स ए भी खेल चुके हैं 95 रन की, लेकिन उसके बाद दोनों ही फेल्यूर आए हैं। उससे पहले दोस्तों 35 और 30 रन की दो इनिंग्स और इनके बल्ले से आई थी। अब ये आपके लिए हिट एंड मिस वाला ऑप्शन है। जी हाँ दोस्तों, हिट एंड मिस वाला आपके लिए ऑप्शन है। उसके बाद आप देखोगे मनीष पांडे, मनीष पांडे का कहिएगा तो स्टार्ट मिला है, यहां पर आप देखोगे 24, 44, 33 और एक इकतीस स्टार्ट मिला है। उस स्टार्ट को एक बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं और आज के हमारे एक ट्रंप कार्ड मनीष पांडे रहने वाले हैं। उसके पीछे रीजन है, ट्रंप कार्ड क्यों है उसके पीछे रीजन है। रीजन ये है कि दोस्तों आपके लिए ये ऐसे प्लेयर हैं कि बड़ा स्कोर कर कर दे सकते हैं। जैसे कल मयंक अग्रवाल ने जैसे ही बड़ा मैच आया बड़ा स्कोर कर कर दिया, तो ऐसा ही कुछ ये भी कर सकते हैं, इसलिए हमारे लिए ट्रंप कार्ड है। कार्तिक कृष्णा ग्रैंड लीग की चॉइस है, हालांकि ओपन किया था लास्ट मुकाबले में। उसके बाद आप देखोगे मनवंत कुमार, मनवंत कुमार का देखोगे ग्यारह रन जीरो विकेट, तीन रन जीरो विकेट, फिर एक विकेट, फिर तीन विकेट, फिर चार विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट और एक विकेट, मतलब बहुत अच्छी गेंदबाजी की टूर्नामेंट के बीच में। लेकिन रिसेंट दो मुकाबले हुए ना, उसमें इन्होंने तो कुछ अच्छा नहीं किया है। जी हाँ दोस्तों, उसमें इन्होंने कुछ अच्छा नहीं किया है। प्लेयर बहुत अच्छे हैं मनवंत कुमार, आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। फिर आप देखोगे निश्चित पाए, पाए का देखोगे लास्ट के दो मुकाबलों से विकेट नहीं मिला, एक मुकाबले में विकेट मिला, फिर एक और विकेट मिला, फिर विकेट नहीं मिला, फिर दो विकेट मिले, मतलब एक एवरेज चॉइस आप इन्हें कह सकते हो। फिर केसी करियप्पा, इनको एक्सपीरियंस काफी है, लेकिन जिस हिसाब का इन्हें एक्सपीरियंस है ना, उस हिसाब से इन्होंने गेंदबाजी नहीं की। जी हाँ दोस्तों, गेंदबाजी नहीं की जिस हिसाब से इन्हें एक्सपीरियंस है। आप यहां पर देखोगे दो विकेट, फिर विकेट नहीं मिला, एक विकेट, दो विकेट और एक विकेट, मतलब एक एवरेज गेंदबाजी आप इनकी कह सकते हो। एल आर कुमार, इन्हें थोड़ा ऊपर खिलाया जाना चाहिए। लास्ट मुकाबले में तो इवन खिलाया नहीं गया था, रेस्ट दिया गया था। इस मुकाबले में आपके लिए खेलती हुई नजर जरूर ये आ जाएंगे। देखोगे आप जीरो विकेट, फिर एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट और तीन विकेट, अच्छे ऑप्शन है। उसके बाद माधव बजाज, इन्हें मिडिल ऑफ टूर्नामेंट में खिलाया गया और दोस्तों इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर कर दिया। जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर कर इन्होंने दिया, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप एल आर कुमार को अपनी टीम में ट्राई कर कर चल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, एल आर कुमार को बिल्कुल, सॉरी बजाज को, माधव बजाज को दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, आ, फिर यहाँ पर नहीं खेले, फिर एक विकेट, एक विकेट, अच्छा गेंदबाजी की है। और कबीरप्पा तो मेरे इनकी तरफ से फेवरेट गेंदबाज हैं ही हैं, तो आप कबीरप्पा, आप परफॉर्मेंस भी देख लीजिएगा, फेवरेट से कुछ नहीं होगा, परफॉर्मेंस भी इन्होंने कर कर दिया है, तो कबीरप्पा तो मेरे फेवरेट गेंदबाज हैं ही हैं, तो कबीरप्पा को भी आप अपनी टीम में ट्राई कर कर चल सकते हो। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों अब इनकी टीम की ओर से इंपोर्टेंट प्लेयर के बारे में, जो आपके लिए इंपोर्टेंट हो सकते हैं उसके बारे में। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर मैं स्टार्ट करूंगा सरजीत से, फिर सरजीत के बाद मनीष पांडे आपके लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है। मनीष पांडे के बाद मनवंत कुमार है, मनवंत कुमार के बाद दोस्तों एल आर कुमार और दोस्तों यहाँ पर कबीरप्पा और बजाज। तो एक दो तीन चार पांच छह, छह प्लेयर मेरे पास इनकी तरफ से इंपोर्टेंट निकल कर आते हैं। अब इन प्लेयर पर रिस्क किस प्लेयर पर आप ले सकते हो वो भी आपके लिए मैं बता देता हूं। अब रिस्क आप ले सकते हो आ, सबसे पहले अनिश्वर गौतम, क्योंकि एक इनिंग्स इनसे बहुत तगड़ी आई थी, और दूसरा मोहम्मद तहा पर, इन पर आप दोस्तों रिस्क लेकर चल सकते हो, मतलब इनमें से किसी को ड्रॉप करिएगा और उन्हें आप ले लीजिएगा। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों इनकी ओर से डेथ ओवर। तो एल आर कुमार डेथ में करेंगे, कबीरप्पा सॉरी शुरुआत के ओवर, शुरुआत के ओवर कबीरप्पा और एल आर कुमार करने वाले हैं। और डेथ के ओवर भी आप देखोगे ना तो मनवंत कुमार करेंगे और कबीरप्पा करेंगे, डेथ के करेंगे। और आप निश्चल पाई भी जोड़ लीजिएगा, यहाँ पर पाई भी आपके लिए डेथ ओवर में और मिडिल ओवर्स में गेंदबाजी करती हुई नजर आ जाएंगे। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों अब हम यहाँ पर आपके लिए Mysore Warriors के बारे में। तो आप यहां पर देखोगे सबसे पहले सीए कार्तिक का, कार्तिक का यदि आप देखोगे चौदह रन दो विकेट, सत्रह रन तीन विकेट और तीस रन तीन विकेट एक विकेट, मतलब आप इनका परफॉर्मेंस उठाकर देख लीजिएगा। इनसे बेस्ट यदि आपके लिए कोई कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन मिल जाए ना तो आप बना दीजिएगा। मेरे आज के मुकाबले के बेस्ट ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए, बिल्कुल डेफिनेटली आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद कार्तिक एसयू, इन्होंने लास्ट मुकाबले में स्कोर किया 69, इससे पहले 26, 24, 34, 23 का इन्हें स्टार्ट जरूर मिला था, उस स्टार्ट को ये बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए थे, लेकिन फिर भी मैं इन्हें इंपोर्टेंट प्लेयर कहूंगा, आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। करुण नायर, शुरुआत में इनका फेल बी middle of middle of tournament इनका फेलुअर जरूर आया था, तेरह रन और जीरो रन का। फिर आप देखोगे चौंसठ, पैंतालीस, छियासठ, तो आपके लिए ये भी बेस्ट ऑप्शन है। जी हाँ दोस्तों, बेस्ट ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छे ऑप्शन है। फिर आप देखोगे सुमित कुमार ग्रैंड लीग की चॉइस है।
और इसके बाद आप देखोगे हर्षद धर्मान, ये भी ग्रैंड लीग की चॉइस है। जगदीशन सुचित, ये हमारे सेकंड ट्रम्प कार्ड है। जी हाँ दोस्तों, ये सेकंड ट्रम्प कार्ड है। क्यों है आप देख लीजिएगा, कभी गेंदबाजी से अच्छा किया तो कभी बल्लेबाजी से। हालांकि एक्सपीरियंस की इनके पास कमी नहीं है, काफी सारा एक्सपीरियंस है डोमेस्टिक का इनके पास बिल्कुल आप, और आईपीएल का भी इनके पास काफी सारा एक्सपीरियंस है। तो अपनी आ, दोस्तों एक ट्रम्प कार्ड की चॉइस में आप इन्हें रख सकते हो। उसके बाद आप देखोगे वेंकटेश कुछ खास नहीं किया। गौड़वा आ, आ, <clears throat> गौड़वा गौड़वा ने बहुत अच्छा किया। आप देखोगे एक विकेट, दो विकेट, फिर जीरो जीरो और फिर एक विकेट, मतलब तब से इन्होंने वापसी की है ना, तब से ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं। उसके बाद आप देखो कृष्णप्पा गौतम, इनके पास तो आईपीएल का ही बहुत सारा अनुभव है और अपनी हार्ड हिटिंग के लिए जा, जाने जाते हैं, लेकिन हार्ड हिटिंग अभी तक इन्होंने नहीं की इस टूर्नामेंट में। गेंदबाजी अच्छी की है, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, आ, दो विकेट, तो गेंदबाजी बहुत अच्छी की है, अच्छे प्लेयर हैं। उसके बाद आप देखोगे मनोज बांगड़े, ठीक ऑप्शन है मनोज बांगड़े आपके लिए ग्रैंड लीग में तो बहुत अच्छे ऑप्शन हो ही सकते हैं। विद्याधर पाटिल लास्ट मुकाबले में नहीं खेले थे, लेकिन याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। एक विकेट, दो, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, मतलब तब भी खेले हैं ना, विकेट निकाले, इसलिए बहुत अच्छे ऑप्शन है विद्याधर पाटिल, बिल्कुल डेफिनेटली आपने ट्राई करके चल सकते हो। दीपक डिबगा सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है। अब यदि इनकी तरफ से इंपोर्टेंट प्लेयर के बारे में चर्चा करें तो वन टू थ्री, टॉप थ्री के थ्री हैं। फिर जगदीशन सुचित मेरे इंपोर्टेंट हैं। फिर आप देखो कृष्णप्पा गौतम है, उसके बाद विद्याधर पाटिल हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छह इनकी तरफ से बिल्कुल इंपोर्टेंट ऑप्शन निकलते हैं। और यदि आप रिस्क लोगे ना तो रिस्क इस पर लोगे, एक तो वेंकटेश पर आप रिस्क ले सकते हो, किसी की भी जगह वेंकटेश को अपनी टीम में डाल सकते हो, और मनोज बांगड़े को, तो ये रिस्क है दोस्तों। अब हम बात करेंगे डेथ ओवर और शुरुआत की ओवर में कौन गेंदबाजी करेगा। विद्याधर पाटिल और सी कार्तिक सीए शुरुआत में गेंदबाजी करने वाले हैं। और डेथ ओवर में भी आप देखोगे कार्तिक सीए डेथ में करेंगे, विद्याधर पाटिल भी करेंगे और बांगड़े भी करेंगे। और दोस्तों कृष्णप्पा गौतम भी आपके लिए डेथ ओवर में एक या दो ओवर करते हुए नजर आ जाएंगे। ये डेथ ओवर और पावर प्ले के गेंदबाज हो गए। अब हम बात करेंगे दोस्तों आपके लिए जो बेस्ट जो हमने बेस्ट ऑप्शन निकाले हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, तो कार्तिक सीए बिल्कुल इंपोर्टेंट है, करुण नायर ये भी इंपोर्टेंट है, इन पर थोड़ी सी रिस्क है। जी हाँ दोस्तों, अब रिस्की ऑप्शन आपका हो गए मनीष पांडे, कृष्णप्पा गौतम और जगदीशन सुचित, ये हमारे रिस्की ऑप्शन है। खैर आप टेंशन मत लीजिएगा, जो भी फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन होगा ना, आफ्टर टॉस आपके लिए Watsapp Channel पर अपडेट कर दिया जाएगा, तो आप वहां जुड़ जाइएगा। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों अब हम यहाँ पर आपके लिए आ, कैप्टन आ, हमारे जो एक कॉम्बिनेशन हमने टीम का रेडी किया है प्री टॉस, आफ्टर टॉस तो आपके लिए मैं Telegram पर अपलोड कर दूंगा। टॉस से पहले का जो कॉम्बिनेशन है वो आप यहां पर देख लीजिएगा। सरजीत है, फिर आप देखो मनीष पांडे, करुण नायर और अनिश्वर गौतम है। फिर आप देखो कार्तिक सीए, एम कुमार है, कृष्णप्पा गौतम और बांगड़े हैं, मनोज बांगड़े को भी मैंने ट्राई किया है। यहाँ पर जगदीशन सुचित हैं, केसी करियप्पा और कबीरप्पा, इनको मैंने अभी अपनी टीम में रखा है। जो फाइनल कॉम्बिनेशन आएगा आपके लिए Telegram पर अपडेट कर दिया जाएगा, तो आप Telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।